अब यहाँ पे देखिए एक और हमारा कमांड है, यहाँ पे ये भी एक हमारा जो है बहुत ही अच्छा कमांड है। देखिए स्टेप स्नैपिंग। स्टेप स्नैपिंग क्या होता है, ये देखिए मैं इसको ऑन कर दिया, रिलेटिव पे है और इसका जो है वन वैल्यू है। वन वैल्यू का मतलब ये मैं ग्रिड ऑन कर दे रहा हूँ तो वन यूनिट ये स्नैप करेगा। ये देखिए इस तरीके से, देखिए वन यूनिट ये हमारा स्नैप कर रहा है। अब मैं इसको और बढ़ा देता हूँ, पाँच कर देता हूँ, तो देखिए ये पाँच यूनिट हमारा जो है स्नैप करेगा। ये स्नैपिंग के लिए होता है, ये भी एक बहुत यूजफुल कमांड होता है हमारा। जब मैंने स्नैपिंग ऑफ कर दिया तो इस तरीके से हमारा हो रहा है, जब ऑन कर दूंगा तो वो यूनिट बाई यूनिट चलेगा। मैं यूनिट सेटिंग भी बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, यूनिट सेटिंग क्या होता है। फिर उसके बाद एक हमारा कमांड आता है, ये सब मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा कि ये सॉफ्ट सिलेक्शन कैसे यूज करते हैं, सिमेट्री कैसे यूज करते हैं। जब हम लोग मॉडलिंग करेंगे तो इन सभी कमांड्स के बारे में बताऊंगा। यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट कमांड है, देखिए जो हमारा Smart Duplicate Setting है, इसमें देखिए दो ऑप्शंस हैं हमारे चेक हो रखे, एक अनचेक है, पहला shift drag to duplicate object. ये देखिए यहाँ पे हमारा जो अनचेक है उसके बारे में मैं बताता हूँ, shift drag to duplicate object. और देखिए यहाँ पे जब मैंने चेक किया तो यहाँ पे ज्योमेट्री टाइप कॉपी आ रहा है, तो कॉपी और इस, इसका एक और पार्ट होता है इंस्टेंस। इंस्टेंस क्या होता है, कॉपी क्या होता है, अभी बताता हूँ। तो सबसे पहले इसको मैं डुप्लीकेट करता हूँ, शिफ्ट के साथ शिफ्ट प्रेस किया हूँ और इसको मैं ड्रैग करूँगा। ये देखिए मेरा ऑब्जेक्ट जो है डुप्लीकेट हो गया। ये देखिए इस तरीके से शिफ्ट के साथ ये हमारा ऑब्जेक्ट डुप्लीकेट हो रहा है। देखिए जितने भी हमें ऑब्जेक्ट चाहिए हमने सेलेक्ट किया और शिफ्ट प्रेस किया हुआ है, उसके बाद डुप्लीकेट होते जा रहा है। देखिए इस तरीके से ये हमारा ऑब्जेक्ट जो है सभी डुप्लीकेट हो गया। ये हो गया हमारा कॉपी ऑब्जेक्ट हो गया। ठीक है, अब मैं सभी को डिलीट कर देता हूँ। अब देखिए अब हमारा एक और यहाँ पे है इंस्टेंस। इंस्टेंस के बारे में मैं बताता हूँ क्या होता है। इसको मैं शिफ्ट के साथ डुप्लीकेट कर लेता हूँ उसी मेथड से। ये आगे बताऊंगा, लेकिन अभी मैं बता दे रहा हूँ कि एक्सट्रूड करके किस तरीके से। ये देखिए मैं इसको स्केल करूंगा, रोटेट करूंगा तो ये हमारा इंस्टेंस नहीं चलेगा। ये हमारा चलता है जो है एक्सट्रूड पे, फेस पे, एज पे चलेगा। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा जो है पॉली है, एक्सट्रूड कर रहा हूँ तो ये हमारा ऑब्जेक्ट जो है इंस्टेंस हो गया। मतलब उसी का जो हमारा मेन ऑब्जेक्ट है, जो हम उसके अंदर बनाएंगे, जो कमांड देंगे, वो हमारा जो इंस्टेंस बना रहेगा उसके साथ वो ऑटोमेटिक क्रिएट होते रहेगा। मैं आगे वीडियो में बताऊंगा कि मॉडलिंग कैसे करते हैं और इन सभी कमांड्स का यूज कैसे करते हैं। ओके दोस्तों, सो I hope दोस्तों आप लोगों ने इन सभी टूल के बारे में सीखा होगा। इसी तरीके से मूव टूल, रोटेट टूल और स्केल टूल में लगभग लगभग सिमिलर से ही हमारे जो है, अ, सेटिंग होती है। सो thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग से कमांड्स बताऊंगा। So thank you.